करांक पलंच में आने की संभावना है आपको वी असुन दहा के लिए हमें खेये देंगे हाई दोस्तों और एस न ब्लोग में आप लोग को का स्वागत है और मैं आज हूँ राइपूर स्टेशन में और मैं एक्ठो जगा सफर कर रहा हूँ तो मैं जा रहा हूँ एक्चुली मैं शतरपूर होते हुए अभी ट्रेंड है हम लोग सतना में उत्रेंगे शतरपूर होते हुए बागेस्वर धाम जा रहा हूँ तो मेरा ट्रेन 9 बजे है तो मैं दिन भर में सुटिंग ने कर पाया था और मैं आभी स्टेशन मा आके आपको सुट करके दिखा रहा हूं दोस्तों तो मैं पहुंच चुका हूँ अभी मैं निकला था एक बजे करीबन बस में देभग होते हुए और मैं आभी पहुंचा तो मैं बना देता हूं आइसे तो मैं भी गोम्ता रहता हूं तो बना देता हूं तो मैं अभी स्टेशन में हों और इधर अभी मेरा मतलब nut बहुत है तो मैं थोड़ा ओवाल लुंगा बाहर में भी parle में तो अच्छा लाई नहीं तो थीक है दोस्तों मैं दिखा रहा हूं आपको इधर का नजारा तो मैं पहुंच चेका हूं राइपूर दोस्तों यह राइपूर स्टेशन अंदर का नजारा बाद में देखा आँगा मैं बाहर हूं अभी तो इधर ऑटो स्टांड है और इधर अटो ऑटो मिल जाता है कहीं भी जाने से ट्रेंड से उत्तरने के बाद तो इधर बाहर जाने का रास्ता है दोस्तों यहीं से आप जहां भी जा सकते हैं अटो का स्टार निदर बाहर साइड खड़ा है तो एक तो मंदीर बहुत सुन्दर लगता है यहां मंदीर बहुत बड़ा है यहां का मंदीर आपको दिखा रहा हूं दोस्तों स्टेशन में ही है मंजा आज आता है देखने में बहुत बड़ा है तो इधर थोड़ा में बाहर निकल आया हूं इधर स्टेशन का बाहर एरिया आचुका में और इधरिच कहीं खानावना खालूंगा थोड़ा सा और हालकापुल का खालूंगा ज्यादा तो लिखाऊंगा यहां क्या है ट्रेन में सफर करूंगा फिर बास में पूरा सफर क्या हूं दिन घर तो ज्यादा इधर उदर खालेने से पेट वेट गड़मड हो जाता है उसलिए मैं थोड़ा बहुत जो भी रूटी उटी कम मसल खालूंगा यहीं बाहर आ चुका हूँ अभी दोस्तो और यहीं खाना वना कुछ खालूंगा और मैं स्टेशन चला जाओंगा फिर से और नावजे मेरा ट्रेन है और वहीं से बाइट के निकल जाओंगा तो ठीका दोस्तो दिखा रहा हूं आपको आगे थोड़ा आगे न बागस्वन दान जा रहा हूं तो साधा खाऊंगा इधर उदर का खाना नहीं खाऊंगा देख रहा हूं कहीं साधा वाला मिल जाता है तो नहीं उदर दिखनी रहे मेरे को इधर ही आगे देखा था एकड़ोट होचेट उदर ही खालूंगा तो नहीं तो रूट रूट जो भी इलाए व्चुरोप हांके निकल जाऊंगा तो दोस्तो अगे दिख रहा होटेल उढ़ने जाकर खानलेता हूं तो दोस्तो यहाँ एक थो राजस्थानी ठाली करके ऊहाँ इस इधर एक होटेल है इधर पीछे साइड महीं जाके खाना खाता हूं ठीक है वीडियो तो मैं अभी वीडियो बंद कर रहा हूं दोस्तो तो वीडियो आच्छा लगा तो लाइक से और कमेंट कर देना कल में बागस्वार धाम जाऊंगा तो उधर सूटिंग करके दिखाऊंग आपको ठीक है बाए गुड़नाइट दोस्तों